हेलो फ्रेंज, आज मैं आपको 2016 की इंसेन, एक मिस्ट्री कोरियर मूवी एक्स्प्रेंट करने वाला हूँ यहाँ पर एक लड़की को जबरदस्ती में ले जया जाता है यह जो मूवी है, यह बहुती ट्विस्टान टन से भरी हुए है तो डारेक्टली शुरू करते है मूवी स्टार्ड होती है और हमें दिखता है कि हमारी जो मेन क्यारेटर है जिसका नाम है सुवा, यह रस्ते से जायरी होती है जाते जाते हैं कुछ लोग उसे पकड़ लेते हैं और गाड़ी में डाल देते हैं इसके बाद इसे mental hospital ले जाया जाता है इसे लोग वहाँ ले जाकर शौक विकराते थे यहीं खतम हो जाता है और हमारा next character हमें दिखता है इसका नाम है नामसू नामसू जो होता है तो एक channel के लिए वो काम करता है इसका special एक program होता है इसका program जो है बहुत ही successful हो गया है इसी वज़े से इसके आज interview चल रही है इंटर्वी जब चल रहे होती है तो जो interviewer होता है उसकी assistant वहाँ आती है और उससे कहती है कि नामसू का जो program है वो fake है अभी अभी इसकी news broke हुई है नामसू की पूरी repetition खराब हो चुके है तो यहाँ से वो चला जाता है अब हम देखते हैं कि एक साल गुजर चुका है चानल के boss ने नामसू को बूलवाय होता है यह दोनों गाड़ी में बात कर रहे होते है यह जो चानल का boss है उससे कहे रहा होता है कि और एक नया प्रोग्राम आया है तुम वो कर सकते हो यह तुमारे career के रिए अच्छा होगा नामसू को यह मनजूर नहीं होता वो जो प्रोग्राम कर रहा था वही प्रोग्राम उसे चाहिए उसका जो नाम खराब होआ था यह प्रोग्राम के डारेक्टर की वज़े से हुआ था इसमें इसका कोई भी हाथ नहीं था गल्ला स्टोरी इसके प्रोग्राम पर सुनाएं गई थी पर इसे इसके बारे में कुछ ही पता नहीं था प्रोग्राम डारेक्टर पर ब्लेम ना है यह जो program वो करने वाले होते हैं यह भूतो की वारे में होता है भूतो के investigation वगरा हो करेंगे और इस वार program मनाने वाले होते हैं अब next scene में हम देखते हैं कि नामसु का boss और उसके एक assistant जो होती है यह सब discuss कर रहे होते हैं अब इनका जो प्रोग्राम है, इसमें उन्हें कौन सी स्टोरी करनी है, ये वो सिलेक करनी होते है, इनके बास बहुत सारी फाइल्स वगरा होती है, इसके बारे में वो पोल्ट रहे होते है, नामस को कोई भी पसंद नहीं आ रहा था, तब ही वो एक जली हुई डायरी दिखत है, नामस अब डिसाइड करता है कि उसे यही अब स्टोरी करनी है, उसका बास मान नहीं रहा था, पर वो बास को कहता है, कि एक्जुकेशन इंपोर्टन्ट है, उसे का डायलाग उसे ही देता है, अब सब टीम लेकर ये जले हुई मेंटल हुस्पिटल में आते हैं, यहाँ सुवान मेंटल हुस्पिटल में थी, तब उसे ही इसने हेल्प किया था, यह सब डायरे में लिखा हुआ होता है, जब इसकी आइडेंटिटी नामस को पता चल जाती है, तो उसके पास हो जाता है, वो सुवान का नाम लेता है, उससे कहता है, तुम अगर कुछ पता होगा, तो तुम ब्लिंग करना, यह जब सुवान का नाम सुनता है, तो डिस्टब हो जाता है, नामस को फिर वहाँ से जाना पढ़ता है, अब नामस को पता चल चुका है, कि इस डायरे में जो भी सब लिखा है, यह सच मुछ में एसा ही हुआ है, जो फायर मेंटल हॉस्पिटल मे में जुड़ गए थे तो आख के बारे में कोई भी किसी को जादा पता नहीं है ये सब चीजे नाम अपनी असिस्टन को खेता है जब नाम सू और भी इंवेस्टेशन करता है तो जो पुलिस ऑफिसर मरा था ये सुवान के फादर थे सुवान ने अपने फादर को मारा है ऐसा उस पर शक था तो इसी वज़े से उसे मेंटल हॉस्पिटल में डाल दिया गया है इसे पहले भी वो मेंटल हॉस्पिटल में थी उसके फादर नहीं यह उसे भरती करवाया था नाम सू फिर एक मेंटल हॉस्पिटल ने पहुचता है वहागा जो इंचाज होता है उसे मिलने देता है नामसू फिर सुवान के बास जाता है उसे उस आख के बारे में पूछता है सुवान को जो बात नहीं कर रही हो थी नामसू फिर उसे एक डायरी दिखाता है नामसू से कह रहा होता है कि वो पुलिस में है और इसे इन्वेस्टिकेशन करनी है इसी वज़े से वो आया नामसू फिर सुवान को अपने सही आइडेंटिटी पता देता है उसे ये भी कहता है कि ये जो डाइरी है ये मुझे नियूस चैनल में मिली थी नामसू जो गोस्टरी उसे करने थी उसके पीछे अपने ही लगता का जो पुराना शो था उसे उसमें वापस जाना है इसके बारे में वो अपने बॉस से बात करता है उसका बॉस मना कर रहाता है नामसू से कहता है कि मेरा जो पुराना शो है उसकी रेटिंग बहुत ही खराब जा रही है अगर वो फिर से वापस आ गया तो इस सही हो सकता है नामसू अपने असिस्टन को फायर के बारे में सब कुछ पता करने के लिए बोलता है नामसू की असिस्टन फिर पता करकर कहती है कि जो पुलिस ओफिसर मरा था यानि कि सुवान के फादर ये कभी भी कोई भी स्कैंडल में नहीं थे सुवान इनकी स्टेप डॉर्टर थी इनकी जो वाइफ है ये दो साल पहले ही मर गई थी नेक्स जे नामसू सुवान से मिलने के लिए जाता है उसे कहता है कि जो भी सब कुछ सच है ये तुमें बता देना चाहिए लोग इससे इंटरस्टेड है और सचोच में अगर तुमारे साथ वैसा हुआ होगा जैसा इस डायरी में लिखा है तो तुम यहाँ से फ्री हो सकती हो नामसू कहता है कि तुमारे सोरी पर मैं अभी बिलिव नहीं करता पर जब तुम सब कुछ सच बताऊगी तो लोग इसमें इंटरस्टेड हो सकते है तुम यहाँ से बच कर जा सकती हो नवसूआन सब कुछ बताना स्टार्ट करती है किस तरह से उसे ले जाया गया था इस mental hospital का जो इंचाज था यह बहुत ही जालिम था इसे पता था कि suhan normal है पर फिर भी इसे यहाँ रखा गया था यहाँ पर एक nurse था जो अपने movie के first में देखा था जो जला हुआ है यह suhan को help करदा था इसे पता था कि suhan normal है जब suhan गोलिया नहीं ले रही थी तो इस nurse ने उसे बताया था कि अगर तुम गोलिया नहीं लोगी तो यह लोग तुम्हें बहुत ही तड़पाएंगे suhan ने जब इसे बताया कि वो सचमोज में ऐसी पागल वगरा कुछ भी नहीं है तो इसने उस पर believe किया था suhan फिर बोली कि मुझे एक call करने दो इसके लिए मार नहीं रहा था suhan ने फिर एक number लेया और उसके note pad पर note कर दिया वो बोली कि इस number पर call करो कोई ना कोई मुझे help करने के लिए आही जाएगा इस nurse ने इससे यहां कहा था कि sharp object इस mental hospital में allowed नहीं है तुम कुछ भी leak नहीं सकती इसके बाद जब suhan mental hospital में थी तो वहाँ एक औरत उससे मिली थी इसने उसे पुझा था कि क्या तुम्हें यहां से बाहर निकलना है suhan भी इसमें interested हो गई थी वो पागल औरत बोली थी कि यहां का जो in charge है इसके room में एक secret doorway है यहां से तुम बाहर निकल सकती हो जब suhan ने इसे password भुझा था तो यह कुछ ही बोली नहीं थी यह पागली थी तो कोई भी story make up करी है ऐसा suhan को लगा था अब जो नामसू investigation कर रहा है तो इस पर और भी data उसे मिल जाता है यहां नामसू को पता जलता है कि hospital का जो in charge था यह suhan के father का junior था suhan के father को कोई भी scandal नहीं चाहिए था उनकी बेटी insane थी इसी वज़े से उसने अपने junior से help ली होगी यही reason होगा कि suhan का नाम mental hospital में जो patients थे इसमें नहीं था यहां कुछ ना कुछ तो गडबड थी तो यही उसे explain करता है इसमें इतिक यह hospital का जो in charge था यह वहाँ के patient से अने इतिक शारिक संबन रखता था इस mental hospital में रहना उसके लिए बहुत ही heart था इसके बाद हम देखते हैं कि नाम su और उसके assistant अब पता कर रहे होते हैं अगर suhan mental patient नहीं थी तो उसे क्यों वहाँ रखा गया था जब एक कुछ लोगों से बोलते हैं तब उन्हें एक law के बारे में पता चलता है अगर किसी आदमी के caretuggers उसे mental hospital में भरती कराने के लिए sign दे देते हैं तब उस आदमी के मर्ज़े खिलाब उसे वहाँ रखा जा सकता है यह बहुत ही घटिया लगा होता है और इसके खिलाब लोग बहुत कुछ कर भी रहे होते हैं पर अभी भी यह change नहीं हुआ होता कुछ लोगों ने इस पर आवाज उठाने के कोशिश की थी पर यह सब दबा दिया गया था कुछ साल पहले होस्पिटल का जो इंचार्ज था उस पर एक inquiry बेटी हुई थी इस inquiry को सुवान के जो फादर थे उन्होंने सब निप्टा दिया था इसी वज़े से होस्पिटल का इंचार्ज इसको ओ करता था इसी वज़े से उसने इसे help किया था अब नांसो को पता करना होते है कि होस्पिटल की इंचार्ज पर inquiry क्यू बेटी थी जिसकी वज़े से inquiry हुई थी उसके रिलेटू के पास ही जाते है वहाँ पर एक औरत होती है यह अब इन्हें कहती है कि मेरी फादर वहाँ थे इनका एक औरगन उने निकाल दिया था मुझे जब यह पता चला तो मैंने उस पर केस की थी सुवान ने अपने डायरे में लिखा होता है कुछ लोग जो ओफरेशन ठेटर जाते हैं तो वहाँ से वापस ही नहीं आते इसका मतलब है हॉस्पिटल का इंचाज लोगों के बार्स निकाल कर उसे सेल कर देता था हॉस्पिटल रेकॉर्ड्स में कुछ लोगों के नाम नहीं होते हैं इसका मतलब है जो लोग यहां आये थे उनका नाम ही नहीं था तो इनके अगर organ sale कर देगा तो कोई भी case वेगरा कुछ भी नहीं होगा सुवान जिस कमरे में locked up थी उसके side में और ही कमरा था वह एक आदमी था जिसे बात कर सकती थी उसने इसी कहा था कि उसे पता है कि यहाँ बाहर कैसे निकलना है सुवान ने उससे जब पूछा तो उसने कहा कि मुझे शौर में आकर मिलना जब यह शौर में उसके पास गई तो इसे कुछ भी मालूम नहीं था और सिर्फ वो time pass करना चाता था उसने सुवान को जगड लिया था तो सुवान ने उसे एक चाकू से मार दिया था जब सुवान ने उसे मार दिया तो सब हलचल मच गए इसके बाद हॉस्पेटल का इंचाज विगरा सब लोग उसके पास चले गए और सुवान वहाँ से निकल गए हॉस्पेटल का इंचाज का जो रूम था उसके पास वो आ गए वहाँ का जो security code था यह उसे पता नहीं था पर उसे जो पहले पागल वारत मिली थी जिसने उसे पताया था कि उसे सब कुछ पता है इसने उसे अब यह security code दे दिया था यह अंदर घुसी और secret doorway उसे मिल गया इसे वो भार की दुनिया में आ गए पर यह ज़रा injured हो चुकी थी यह पागलों की तरह street से खुम रही थी यह पुलिस के बास गए और उसे इसने help मांगा इसे लगा कि पुलिस अब इसे hospital लेकर जाएंगे वो इसे फिल से mental asylum में ही लेकर गए अब जो hospital का इंचार्ज था इस वर बहुत ही चिड़ गया था इसे फिर वो operation traitor में लेकर गया और इसके organ निकालने वाला था यह सब अब नामसो को बदा जल गया है तो यह सब चीजे अपने boss को समझाता है इसका boss भी इसमें interested हो जाता है यह एक अच्छे story बन सकती है इसका boss भी मान जाता है कि छोटा सा segment में तुमें दे सकता हो इसके बाद तुमें जो भी सब करना है यह तुम कर सकते हो अब नामसो को show के लिए footage चाहिए होता है तो swan के पास आता है swan से पुछता है कि क्या तुम्हारे father थे जो इनने सब कुछ बता सकता है यह भी hospital से फरार हो जाता है अब इनके पास बहुत ही बड़ी problem हो जाती है नामसो swan से फिर से मिलने जाता है तो swan अब इसे deny कर देती है इसके interview में वो question का answer नहीं देना चाहती नामसो अब decide करता है कि swan को कुछ भी याद नहीं आ रहा हम उसे help कर सकते हैं कुछ भी याद दिलाने के लिए उसके boss ने उसे जो special segment दिया होता है जिसमें उसे सब कुछ story बताने होती है वो segment पर वो आते हैं और कुछ भी नहीं बताता वो सिर्फ अपने next week जो show होने वाला है इसको tease करता है यह जो show है यह उसके boss ने इसे करने के लिए permission नहीं दी है तो इस वज़े से इसका boss बहुत ही इस पर चेट जाता है नामसु कहता है next week तब मेरे पास बहुत सारी information आ जाएगी उसका boss उसे धमकी देता है कि अगर तुमने मुझे कुछ भी information नहीं दी तो यह बहुत ही बुरा हो सकता है अभी अभी नामसु ने जो सब show किया था वो सब swan देखती है यह बाद internet पर सब खलपली मच जाती है mental hospital के पास बहुत सारे reporters वेगरा आते है वो सब swan की interview लेना चाते है नामसु भी बहा होता है अंदर से एक आदमी आता है और नामसु का नाम लेता है अब swan नामसु से बात करना चाती है जो interview देनी रही थी अब वे देनी के लिए ready है नामसु swan के पास जाता है तो वो खेता है कि जो nurse था वो hospital से भाग गया है swan नामसु से कहती है मैं तो जो सब कहा है उसमें और एक चीज़ थी जो मैंने तुम्हें नहीं बताई है यह कहती कि जो nurse था जिसे मैंने एक number दिया था यह number उसके boyfriend का था swan की help करने के लिए उसने बहुत सारा try किया था अलगले लोग को उसने contact किया था पर यह कुछ भी कर नहीं पाया था इसने nurse को भी call किया तो nurse बोला कि अगर तुम्हें इससे मिलना होगा तुम्हें mental hospital में आना पड़ेगा तुम directly यहां घुस नहीं सकते तो मुझे तुम्हें contact करना पड़ेगा जब swan का boyfriend इस mental hospital ने पहुचा तो swan के organs वो निकालने वाले थे जो hospital का इंचाज था उसने swan के boyfriend को भी पकड़ लिया पहले swan के boyfriend की organs वो निकालेंगे यह उन्होंने decide किया जब उन्होंने swan का boyfriend को cut करने के लिए वहां रखा तभी hospital में आग लग गई यह जो आग लगी थी यह एक पागल औरत ने लगाई थी हमने देखा है कि इसे hospital के इंचाज के room का password पता था यह अंदर खुस गई थी और candle से खेल रही थी इसी वाजे से अब hospital में आग लग गई थी इस आग में hospital का जो इंचाज था उसे इनोंने इंजोर कर दिया था वो मरने वाला था पर सुआन के boyfriend को भी उसने पकड़ लिया था इसी आग में सुआन को boyfriend भी मर गया सुआन यहाँ से बचकर निकल गई थी नामसु फिर कहता है कि तुम जब बाहर निकली तुम तुमारे stepfather के आ गई उसके पास जाकर तुमने उसको मार दिया हमें पता है कि नामसु उस पर ज़्यादा बिलिव नहीं कर रहा था नामसु फिर कहता है कि तुम हमेशा से पागल थी इसी वज़े से तुमारे फादर ने तुम्हें वहाँ भरती कर वाया था तुम जब भाहर निकले तो तुम्हें उसके बदला लेना था और वो बदला तुमने ले भी लिया सुवान इस पर चीर जाती है वो कहती है कि तुम्हें कुछ भी पता नहीं है तुम्हें पता नहीं है कि मेरी मदर और मेरे साथ ये क्या करता था जब से छोटी थी तब से उसके फादर उसे अब भी उस करते थे सुवान फिर उसे कहती है कि मैंने उसे नहीं मारा है पर जब मैंने उन्हें वहाँ देखा तो पहले ही मरे हुए थे अब नामसो इसका एक शोव बनाता है और शोव में यह सब जो स्टोरी थी यह सब कुछ बता देता है इसके बाद सुवान की जो केस थी इसमें इन्वेस्टेशन पूरी नहीं हुई थी क्योंकि सुवान एक मेंटल पेशन की तरह बरताव कर रही थी जब पूरी जाच होती तब इन्हें पता चलता है कि सुवान के जो स्टेफ फादर थे यह मेंटल इंस्टेबल थे यह मेंटल हॉस्पिटल से ड्रग्स वगरा मंगवाते थे जब यह मरे थे तब यह ड्रग्स ही कर रहे थे इन्होंने अपने आप से खुदखुशी कर ली थी इसके बाद सुवान की हीरिंग होती है कोड अब डिसाइड करती है कि सुवान के खिलाप इनके पास पुरे एविडन्स नहीं है तो अब इसे वो छोड़ देगी सुवान जब मेंडल हॉस्पिटल से निकल थी है तो नामसु उसे लेने के लिए जाता है वो फिर उसे उसके घर छोड़ देता है सुवान जाते जाते अपने डायरी नामसु को दे देती है उसे गह दिये कि mental hospital में कुछ भी लिखना allowed नहीं है अगर mental hospital में कुछ लिखना allowed नहीं है तो सुवान ने कैसे लिखा था नामसु अब सब चीजों पर सोचने लग जाता है अब हमें सचमुझ में जो भी कुछ हुआ था ये दिखाये जाता है सुवान के जो फादर थे उसने सुवान की मदर को mental hospital में रखा था वो actual में dead नहीं थी तो mental hospital में उसे रखा गया था जो भी सुवान ने कहा था कि mental hospital में उसके साथ क्या क्या हुआ ये सब उसकी मदर के साथ हुआ था नर्स को जो number दिया गया था यह सुवान की मदर नहीं दिया था सुवान ने बोला था कि उसे हेल्प करने के लिए उसका बॉइफरेंड आया पर यह बॉइफरेंड एक्जिस्ट नहीं करता था यह जो नमबर था यह सुवान का था तो उसकी मदर को help करने के लिए सुवान ही वहा आई थी जो fire होई थी तो उसके मदर मर कई थी अपने मदर का बदला लिनी खेले उसने सच्मूश में अपने फादर को मार दिया होता है इसने फिर ये diary plan की थी विजनश के इसने diary भी ती यानि कि इसकी फिर से inquiry हो जाए और इसने जो murder किया है यह अब इससे छुट जाए सच में उसमें ऐसा ही उसका plan अब successful हो जाता है अब last scene में camera की तरफ यह देखती है और यही movie end हो जाती है अगर आपको एफ वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को like कर तो प्लीज इस चैनल को subscribe पर दीजिए और bell notification icon दबाना भी मत भूलिए हम फिस से मेलेंगे और एक नई movie के साथ तबते के लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिये